हेलो दोस्तों तो आज मैं लेकर के आया हूँ word मीनिंग का क्लास। इस वीडियो में आप लोग सीखेंगे opposite words. Opposite words यानी जैसे दिन होता है, दिन का opposite रात होता है, इसी तरीके से गरीबी का अमीरी, अच्छाई का बुराई, इसी तरीके से जो opposite word होते हैं, वैसे करीबन साठ वर्डों को आप लोग इस वीडियो में सीखेंगे। तो यह वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी, लेकिन इस वीडियो को पेन और पेपर के साथ देखें और जो भी word मीनिंग आपको याद नहीं है आप नोट कर सकते हैं। यहाँ पे लिखा गया है वर्ड और यहाँ पे लिखा गया है opposite word, यानी यहाँ पे अपो word मीनिंग है और उसका जो opposite शब्द होते हैं यहाँ पे लिखा गया है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि एक्सेंट लिखा है, यानी इस शब्द को क्या पढ़ा जाता है यहाँ पे लिखा गया है, और इस शब्द को क्या पढ़ा जाता है यहाँ पे लिखा गया है। तो क्या पढ़ा जाता है आप लोग इसके माध्यम से इस शब्द को पढ़ सकते हैं और इसका हिंदी मीनिंग क्या होता है आप लोग यहाँ से याद कर सकते हैं। तो यह वीडियो आप लोगों के लिए बहुत अनिवार्य है, तो इस वीडियो को आप ध्यान से देखें। एबल, एबल यानी योग्य, इस शब्द का उल्टा अर्थ देने वाला वर्ड होता है अनेबल, अनेबल यानी अयोग्य। एब्सेंट, एब्सेंट यानी अनुपस्थित। प्रेजेंट, प्रेजेंट यानी उपस्थित। तो आप लोग देख सकते हैं कि योग्य का opposite शब्द अयोग्य होता है, अनुपस्थित का opposite उपस्थित, जैसे एबल का अनेबल, एब्सेंट का प्रेजेंट। उसी तरीके से एक्सेप्ट का एक्सेप्ट यानी स्वीकार करना, रिजेक्ट, रिजेक्ट यानी अस्वीकार करना या अस्वीकारना। आफ्टर यानी बाद या बाद में, बिफोर यानी पहले या पहले से, अग्री, अग्री यानी सहमत होना, डिसअग्री, डिसअग्री यानी असहमत होना, अलाइव, अलाइव यानी जीवित, डेड, डेड यानी मृत, ऑलवेज, ऑलवेज यानी हमेशा, नेवर, नेवर यानी कभी नहीं, एंग्री, एंग्री यानी अप्रसन्न या गुस्सा, प्लीज्ड, प्लीज्ड यानी प्रसन्न या खुशी, बैड, बैड यानी बुरा, गुड, गुड यानी अच्छा। इसी तरीके से अगला word मीनिंग है बेनिफिट, बेनिफिट यानी लाभ। लॉस, लॉस यानी हानि। बिग, बिग यानी बड़ा। स्मॉल, स्मॉल यानी छोटा। बाय, बाय यानी खरीदना। सेल, सेल यानी बेचना। बेस्ट, बेस्ट यानी सबसे अच्छा। वर्स्ट, वर्स्ट यानी सबसे बुरा या सबसे खराब। बिगिन, बिगिन यानी बिगिन यानी प्रारंभ या प्रारंभ करना। यह शब्द नाउन का भी काम करता है और वर्ब का भी काम करता है। एंड, एंड यानी समाप्त या समाप्त करना। तो यह शब्द वर्ब और नाउन दोनों का काम करता है। ब्लैक, ब्लैक यानी काला। वाइट, वाइट यानी सफेद। ब्राइट, ब्राइट यानी चमकीला। डल, डल यानी फीका या धुंधला। ब्रेव, ब्रेव यानी बहादुर। क्वार्ड, क्वार्ड यानी कायर या डरपोक। ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल यानी सुंदर। अगली, अगली यानी कुरूप या भदा। बिफोर, बिफोर यानी पहले। आफ्टर, आफ्टर यानी बाद में। कोल्ड, कोल्ड यानी ठंडा या शीतल। वार्म, वार्म यानी गर्म। अगला word मीनिंग है जो कि इस तरीके से है कूल, कूल यानी ठंडा। हॉट, हॉट यानी गर्म। क्लीन, क्लीन यानी साफ। डर्टी, डर्टी यानी अशुद्ध या गलत। करेक्ट, करेक्ट यानी शुद्ध या सही। रॉन्ग, रॉन्ग यानी अशुद्ध या गलत। यहाँ पे आप लोग इनकरेक्ट भी लिख सकते हैं या यूज कर सकते हैं। कम, कम यानी आना। गो, गो यानी जाना। चीप, चीप यानी सस्ता। डियर, डियर यानी महंगा या तेज। केयरफुल, केयरफुल यानी सावधान। केयरलेस, केयरलेस यानी असावधान। डे, डे यानी दिन, नाइट, नाइट यानी रात्रि यानी रात, डार्क, डार्क यानी गहरा अंधकार, लाइट, लाइट यानी हल्का प्रकाश। तो ये 28 word मीनिंग हुआ है। हम लोग तिरसठ word मीनिंग इस वीडियो में कवर करेंगे। आगे है, चलिए देखते हैं अगला word मीनिंग कौन सा है। तो आप लोग इस वीडियो को ध्यान से नोट करते हुए देखिए। अगला word मीनिंग है ड्राई, ड्राई यानी सूखा, वेट, वेट यानी भीगा यानी गीला, डर्टी, डर्टी यानी गंदा, क्लीन, क्लीन यानी साफ, इजी, इजी यानी आसान, डिफिकल्ट, डिफिकल्ट यानी कठिन, अर्ली, अर्ली यानी जल्दी, लेट, लेट यानी देर, एवर, एवर यानी सदैव, नेवर, नेवर यानी कभी नहीं, फैट, फैट यानी मोटा, थिन, थिन यानी पतला, फेल, फेल यानी असफल। इस शब्द का वर्ब और नाउन दोनों रूप में यूज होता है। तो फेल यानी असफल या फेल यानी असफल होना दोनों होता है। पास, पास यानी सफल। तो इस शब्द का वर्ब और नाउन दोनों रूप में यूज होता है। तो पास का हिंदी मीनिंग सफल होना या सफल दोनों होता है। फॉल, फॉल यानी गिरना, राइज, राइज यानी उठना, फार, फार यानी दूर, नियर, नियर यानी पास, फास्ट, फास्ट यानी तेज, स्लो, स्लो यानी धीमा या धीरे। अगला word मीनिंग है उनतालीस नंबर फ्यू, फ्यू यानी थोड़ा, मच, मच या मेनी, मच या मेनी इन दोनों शब्दों का हिंदी मीनिंग होता है अधिक। तो थोड़ा का english फ्यू और अधिक का english मच और मेनी दोनों होता है। इसका यूज अनकाउंटेबल नाउन के लिए जैसे दूध, पानी, तेल, रुपया। जैसे मुझे कहना हो कि आपके पास कितना रुपया है, how much money do you have, तो इस तरीके से मच का प्रयोग होता है। और मेनी का प्रयोग काउंटेबल नाउन जैसे कलम, आदमी, इस तरीके से नाउन के लिए मेनी का प्रयोग होता है।
मच और मैनी इन दोनों के ऊपर वीडियो है। अगर आप इनका यूज सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस चैनल के प्लेलिस्ट से जा कर के मच मैनी का यूज आप लोग सीख सकते हैं। यह है अगला फ्लैशहुड। फ्लैशहुड यानी असत्यता। ट्रूथ, ट्रूथ यानी सत्यता। फूल, फूल यानी मूर्ख या बुद्धिमान, सॉरी बुद्धिहीन, यानी वह व्यक्ति जिसके पास बुद्धि ना हो उसको फूल बोला जाता है। वाइज, वाइज यानी बुद्धिमान। फुलिश, फुलिश यानी मूर्ख। वाइज, इसको वाइज पढ़ा जाता है, यहाँ पे वाइस लिखा है तो वाइज का हिंदी मीनिंग होता है बुद्धिमान। ये प्रिंटिंग मिस्टेक है। फ्रेंड, फ्रेंड यानी मित्र। एनिमी, एनिमी यानी शत्रु। ग्रेट, ग्रेट यानी बड़ा। स्मॉल, स्मॉल यानी छोटा। गिव, गिव यानी देना। टेक, टेक यानी लेना। ग्लैड, ग्लैड यानी प्रसन्न। गिव सॉरी सैड, सैड यानी दुखी। हियर, हियर यानी यहाँ। देयर, देयर यानी वहाँ। हैप्पी, हैप्पी यानी प्रसन्न। सॉरी, सॉरी यानी दुख। उनचास नंबर है। चलिए देखते हैं आगे कुछ और भी इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट word मीनिंग है। अगला है हार्ड, हार्ड यानी कड़ा। सॉफ्ट, सॉफ्ट यानी मुलायम। हार्मफुल, हार्मफुल यानी हानिकारक। बेनिफिशियल, बेनिफिशियल यानी लाभदायक। हाई, हाई यानी ऊंचा। लो, लो यानी नीचा। हेट, हेट यानी घृणा करना। लव, लव यानी इसको लव पढ़ा जाता है, कोई कोई लव भी पढ़ता है, तो इसका हिंदी मीनिंग होता है प्यार करना। इस वर्ब का यूज आप कहीं कर सकते हैं, चाहे आप किसी मेल से करें, फीमेल से करें प्यार, या किसी लिविंग थिंग्स हो या कोई नॉन लिविंग थिंग्स हो, यानी किसी सजीव या निर्जीव चीज़ों से आप प्यार करें तो वहाँ पे लव वर्ब का यूज कर सकते हैं। ऑनेस्ट, ऑनेस्ट यानी ईमानदार। डिसऑनेस्ट, डिसऑनेस्ट यानी बेईमान। इन, इन यानी अंदर, यानी किसी चीज़ के अंदर। जैसे मैं बोलूं कि आप घर के अंदर में हैं तो इन द रूम, इन यानी अंदर, आउट यानी बाहर, यानी किसी चीज़ के बाहर। काइंड यानी दयालु।
क्रूल यानी निर्दयी या बेरहम, यानी जो दयालु ना हो, जिसके पास ममता ना हो, उसको क्रूल बोला जाता है। लेबोरियस यानी परिश्रमी, लेजी यानी आलसी, ओरल यानी मौखिक, रिटेन यानी लिखित। तो इसको रिटेन पढ़ा जाता है, ये रिटेन मिसप्रिंट हुआ है। रिटेन शब्द एडजेक्टिव का काम करता है, जिसका हिंदी मीनिंग लिखित तो होता है। पीस यानी शांति, वार यानी अशांति। तो इसमें अंठावन word मीनिंग हुए। चलिए देखते हैं कि और कौन-कौन सा पांच word मीनिंग है। अगला word मीनिंग है उनसठ नंबर रिलीजियस। रिलीजियस यानी धार्मिक। धार्मिक का उल्टा होता है सेकुलर। सेकुलर यानी अधार्मिक। तो इस शब्द का यह opposite word मीनिंग है रिमेंबर। रिमेंबर यानी याद करना। फॉरगेट, फॉरगेट यानी भूलना। रिच, रिच यानी अमीर। पुअर, पुअर यानी गरीब। स्ट्रांग, स्ट्रांग यानी मजबूत। वीक, वीक यानी कमजोर। यूनिटी, यूनिटी यानी एकता। डाइवर्सिटी, डाइवर्सिटी यानी अनेकता। तो ये रहा दोस्तों opposite शब्दों का वाला वीडियो, यानी इस वीडियो में आप लोग सीखे हैं कुछ word मीनिंग और उनका opposite word मीनिंग english में क्या होता है, आप लोग इस क्लास में सीखे हैं। कल मैं लेकर के आ रहा हूँ सिनोनिम्स, यानी कल आप लोग सीखेंगे कि एक वर्ड को english में और कौन-कौन सा word मीनिंग होता है, जैसे अटैक यानी आक्रमण करना, और आक्रमण करना को एक और इन्वेजन भी बोला जाता है। तो इन्वेजन यानी आक्रमण, अटैक यानी आक्रमण। इसी तरीके से कौन-कौन सा शब्द है, जैसे कलम को english में लेख, संस्कृत में लेखनी बोला जाता है, english में पेन बोला जाता है। तो एक वर्ड को english में क्या-क्या बोला जाता है कल की क्लास में आप लोग सीखने वाले हैं। तो अगर आज की क्लास से आप लोगों को कुछ सीखने को मिला है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को किसी एक ना एक दोस्तों के पास अवश्य शेयर करें या किसी एक ना एक सोशल मीडिया पे इसका लिंक अवश्य शेयर करें। अगर आप लोग मुझसे जुड़ करके english सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा सभी सोशल मीडिया का लिंक है, आप लोग मुझे सभी जगह पे फॉलो करें। अगर मुझसे कुछ पूछना है तो व्हाट्सएप पे मुझसे जुड़ें।
आप जो कुछ भी पूछेंगे मैं प्रयास करूंगा उसका आंसर देने का। मैं मिलता हूं अगली क्लास में, तब तक के लिए आप सभी को और आप सभी के माता-पिता को मेरी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं। नमस्कार, जय हिंद।